स्कूल पार्टी स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से and once again we are here with another video and uh, in this video we are going to talk about the unit second of BAPI 002 ठीक है। एंड uh, यहाँ पे हम देखेंगे आज क्या कंसेप्ट ऑफ क्वालिटी सिस्टम ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि यहाँ से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट जो आपके लिए, ठीक है। तो आपके लिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ से वो क्या बन सकते हैं, तो आपके हिसाब से क्या बन सकता है। देखो कंसेप्ट क्वालिटी सिस्टम क्या होता है, ठीक है, और प्रिपरेशन ऑफ क्वालिटी मैनुअल और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, और क्वालिटी मैनुअल के जो मेन फीचर्स होते हैं इनके बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो इसके बारे में हम देखेंगे वन बाय वन नीचे। बस आपको क्वालिटी सिस्टम का पता होना चाहिए, डिफाइन क्वालिटी सिस्टम क्या होता है और प्रिपरेशन कैसे करते हैं क्वालिटी मैनुअल की और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है। बाकी आपको यहाँ से कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। Different components of quality manual ये भी देख लेंगे, छोटा सा ही है। पहले बात तो यहाँ पे देखेंगे इंट्रोडक्शन क्या होता है। देखो क्वालिटी का मतलब क्या होता है, क्वालिटी मीन्स एकदम प्योरिटी, इंटीग्रिटी, है ना, कि जो भी चीज़ हमें प्रोवाइड करनी है किसी को वो एकदम क्वालिटी होनी चाहिए, उसमें गुण होने चाहिए। ये नहीं है कि कोई मिक्स कर दिया, अडल्ट्रेशन कर दी, ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए, ठीक है। फॉल्सिफिकेशन नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और क्वालिटी कंट्रोल मीन्स जो क्वालिटी है उसको बरकरार रखना, ठीक है। तो इसको बरकरार रखने के लिए क्या होता है, एक सिस्टम होता है, ठीक है, एक मैनेजमेंट होती है जो कि क्वालिटी को क्या करती है, कंट्रोल करती है, ठीक है। जिसमें क्वालिटी को डेवलप करना, उसका विकास करना, यानी क्वालिटी को मेंटेन रखना और क्वालिटी की इंप्रूवमेंट करना, ठीक है, ये एफर्ट्स की जाती हैं, ठीक है, ताकि जो भी हम सर्विस दे, जो भी हम प्रोडक्ट तैयार करें, वो क्या होनी चाहिए, फुल कस्टमर को सेटिस्फाई करने चाहिए, ठीक है। तो कस्टमर सेटिस्फाई कब होगा, जब हमारा प्रोडक्ट जो है वो क्वालिटी होगी उसमें, ठीक है। तो ये इंश्योर कौन करता है, ये कुछ ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं जो एफर्ट करती हैं, ठीक है। और proper quality management of certification bodies is essential to sustain the quality work of the agency for longer period of time. और इसमें भी क्या होता है कि क्वालिटी वर्क भी चाहिए होता है किसका, एजेंसी का, जो एजेंसी ये कंट्रोल कर रही है। तो देखो क्वालिटी सिस्टम की अगर हम डेफिनेशन देखें सिंपल भाषा में, तो आप थोड़ा सा ऊपर वाला लिख दो कि क्वालिटी का मतलब क्या होता है कि क्वालिटी को मेंटेन रखना, उसको डेवलप करना एंड उसको कंटिन्यूसली जो है वो इंप्रूव करते रहना। और ये कुछ ऑर्गेनाइजेशन करती हैं जिनका रोल होता है, जिसमें हमारी सर्टिफिकेशन एजेंसी आती है, ठीक है। देखो अगर सर्टिफिकेशन एजेंसी का रोल कैसे है, अब ध्यान से देखना इधर, सर्टिफिकेशन एजेंसी का रोल कैसे है, जो हमारी सर्टिफिकेशन एजेंसी है वो क्या करती है, देखो तब तक तो वो आपको सर्टिफिकेट नहीं देगी जब तक कि आपके सारे स्टैंडर्ड्स नॉर्म्स फॉलो करोगे और आपका जो भी क्राइटेरिया है वो फुलफिल होगा।
ठीक है, तो कहीं ना कहीं इसका रोल है ना। फिर क्या करेगा, जो भी ऑपरेटर है या जो भी सर्टिफिकेट चाहता है तो वो तो अपनी क्वालिटी ऑटोमेटिक ही इंप्रूव करेगा कि नहीं यार मुझे सर्टिफिकेट चाहिए, उसके लिए मुझे क्वालिटी मेंटेन रखनी पड़ेगी, ठीक है। तो ऊपर कहीं ना कहीं ऊपर जो हमारी गवर्निंग बॉडी होती है उनका भी बहुत ज़्यादा रोल होता है। तो क्वालिटी सिस्टम क्या होता है कि एक सिस्टम होता है, ठीक है, जैसे प्रोडक्शन पे, हैंडलिंग पे, ध्यान से सुनना क्योंकि डेफिनेशन बहुत टफ दी रखी है इन्होंने इधर। तो प्रोडक्शन टाइम पे जब कोई चीज़ प्रोड्यूस कर रही है, उसको हैंडल कर रहे हैं, उसको मैनेज कर रहे हैं, सर्टिफिकेट दे रहे हैं, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स होते हैं हर एक स्टेज के बारे में जो बताते हैं हमें, ठीक है, जिनको अडॉप्ट किया जाता है और जिसकी वजह से सिंपली आप याद रख लेना कि जो भी क्वालिटी है ना प्रोडक्ट की, उसको इंपॉर्टेंट मेंटेन किया जाता है। कैसे मेंटेन किया जाता है? कुछ स्पेसिफाइड नॉर्म्स एंड पैरामीटर्स जो कि फॉलो किए जाते हैं बाय स्टैंडर्डाइज प्रोटोकॉल्स। प्रोटोकॉल क्या होते हैं? सिंपली रूल्स रख लो याद आप, कि कुछ रूल फॉलो करके, कुछ नॉर्म्स फॉलो करके, कुछ पैरामीटर रखे जाते हैं कि अगर ये पैरामीटर कोई फॉलो नहीं कर रहा है तो उसको हम सर्टिफिकेट नहीं देंगे, इसका मतलब उसका प्रोडक्ट क्वालिटी नहीं है उसमें, ठीक है। तो these are establish, implemented and periodically audited होते हैं। ऑडिटेड मीन्स इनकी जांच भी होती है, ऑडिटिंग समझते हो ना आप, जांच पड़ताल की जाती है, इंस्पेक्शन बोल लो एक टाइप का। To assure that the quality, कि जो हमारे प्रोडक्ट हैं वो क्वालिटी है उनमें, ठीक है। The documents enable the certification body to certify the adherence of the quality norms, ठीक है। तो ये कुछ ऐसा डॉक्यूमेंट होता है, ये कोई एक ऐसा सिस्टम होता है कि जिसकी वजह से जो भी हमारी सर्टिफिकेशन बॉडी है वो सर्टिफाई करती है कि जो भी प्रोडक्ट बन रहा है वो क्या है, एकदम क्वालिटी नॉर्म्स के हिसाब से। एडहेरेंस क्या होता है कि उसका पालन करना, कि जो भी नॉर्म्स लिख रखे हैं उनको फॉलो हो रहा है भाई। अब क्वालिटी मैनुअल प्रिपरेशन कैसे करते हैं और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। देखो क्वालिटी सॉरी क्वालिटी मैनुअल क्या होता है, मैनुअल क्या होता है, आप देखते हो, प्रैक्टिकल करते हो आप, तो आपको एक मैनुअल की जरूरत पड़ती है। उस पर क्या लिखा होता है कि आपको ये चीज़ें कैसे करनी है। इन द सिमिलर वे में कि जो जो हमारा क्वालिटी कंट्रोल का जो सिस्टम है, ठीक है, ये जो क्वालिटी सिस्टम है इसको कैसे जो है वो मेंटेन रख सकते हैं, कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, उसके लिए भी एक मैनुअल होता है, ठीक है। तो the certification body must operate as an effective quality system in accordance with the relevant elements of the program and the type, scope and the amount of work to be done. The quality system must be thoroughly documented and this documentation must be available to the certification body staff, and the certification body must assure effective implementation of the documented quality system procedures and instructions. The certification body must designate a person who has direct access to the highest executive level and regardless of another attribution should be empowered to have the necessary attribution. Ensure the quality system be developed and maintained according to the present program. तो ये not much important. Accounting for the performance of quality system, performance management of the certification body in order to revise and improvement of the quality. देखो अगर हम सिंपली बात करें तो इसका निचोड़ अगर निकालें तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो क्वालिटी सिस्टम है उसको हमें प्रॉपरली डॉक्यूमेंटेड करना है। और ये जो डॉक्यूमेंटेशन है, ठीक है ठीक है, इसमें लिखा होगा ना कि ये ये आपको नॉर्म फॉलो करना है, ये ये आपको स्टैंडर्ड फॉलो करना है, ये ये प्रोटोकॉल फॉलो करना है। तो ये सारा एक डॉक्यूमेंट में लिखा जाता है। वो जो जो वो वो जो डॉक्यूमेंट है वो हर एक को अवेलेबल होना चाहिए। जो भी बॉडी सर्टिफिकेशन बॉडी का स्टाफ है उसको हर एक के पास होनी चाहिए उसकी कॉपी, ठीक है। फिर उसका ये जो सर्टिफिकेशन बॉडी है इसको एश्योर करना है कि ये जो डॉक्यूमेंट है इसके अंदर जो चीज़ें लिखी हैं इनका प्रॉपरली इफेक्टिव इंप्लीमेंट हो, यानी ये लागू भी होनी चाहिए। जो भी उसमें प्रोसीजर दिए हुए हैं, इंस्ट्रक्शन दी हुई है, इसी को हम क्वालिटी मैनुअल कहते हैं, इसी डॉक्यूमेंट को, जिसके अंदर क्या क्या लिखा हुआ है कि क्या क्या क्वालिटी सिस्टम के नॉर्म्स होने चाहिए, क्या प्रोसीजर होने चाहिए, क्या क्या इंस्ट्रक्शंस होनी चाहिए, ठीक है। और कोई जो सर्टिफिकेशन बॉडी है उसको एक डेजिग्नेट करना चाहिए किसी एक पर्सन को जिसकी डायरेक्ट एक्सेस हो to the highest executive level who regardless to of another attribution. तो it's not much important, इसको रहने दो। तो सिंपली याद रख लेना, एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जिसमें सारा लिखा होता है कि कैसे कैसे हमें क्वालिटी जो है सिस्टम को मेंटेन रखना है, ठीक है, कैसे कैसे प्रोसीजर जो है फॉलो करने हैं, कौन कौन सी इंस्ट्रक्शंस फॉलो करनी है, ठीक है, कैसे हम जो है वो क्वालिटी सिस्टम को मेंटेन रख सकते हैं। और ये जो डॉक्यूमेंट है इसकी कॉपी हर एक के पास होनी चाहिए, ठीक है, हर एक जो भी स्टाफ है, बॉडी स्टाफ किसका, सर्टिफिकेशन एजेंसी का। तो आशा करता हूँ कि यहाँ तक आपको समझ आ गई। क्वालिटी मैनुअल मीन जिसमें सारी चीज़ें लिखी होती हैं, ठीक है, मैनुअल मैनुअल और क्वालिटी के बारे। तो ये देखो यहाँ पे लिख रखा है, ये इंश्योर करता है क्वालिटी मैनुअल कि सिस्टम भी, क्वालिटी सिस्टम डेवलप हो और मेंटेन रहे according to the present programme के हिसाब से, ठीक है। और accounting for the performance of the quality system before the management of the certification body in order to revise और इंप्रूव द क्वालिटी सिस्टम. और इससे हमें ये भी पता चल सकता है कि अगर कोई ड्रॉबैक है या कहीं पे हमारी वीकनेस है या कहीं पे हम इंप्लीमेंट नहीं पा, कर पा रहे हैं तो हम उसको रिवाइज कर सकते हैं, उसमें चेंजेस कर सकते हैं क्वालिटी मैनुअल में, क्वालिटी मैनुअल में, ठीक है। यानी जैसे हमारा क्वालिटी सिस्टम था वो इंप्रूव नहीं हो रहा है, क्यों नहीं इंप्रूव हो रहा है? क्योंकि जो हमारा क्वालिटी मैनुअल है उसमें जो प्रोसीजर दिए हुए हैं उसमें कुछ गड़बड़ है, तो हम क्वालिटी प्रोसीजर को जो है उसको इंप्रूव कर सकते हैं। यानी जो मैनुअल है उसके अंदर जो लाइन्स हैं उनको इंप्रूव कर सकते हैं, उनको चेंजेस कर सकते हैं, that is revise. The quality system must be subjected to the documentation in the form of quality manual and it is the complementary quality manual procedure. ये मैंने आपको बता दी, इन द कंप्लीमेंट्री नॉट, ठीक है। अब डिफरेंट कंपोनेंट क्या क्या हो सकते हैं क्वालिटी मैनुअल में? तो क्वालिटी मैनुअल में क्या क्या चीज़ें दे रखी होंगी? पहली बात तो इनमें से इन्होंने कहा कि refer to the such elements at least होने चाहिए। ये ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर क्या हो सकता है, जो ऑर्गेनाइजेशन कंट्रोल कर रही है क्वालिटी सिस्टम को, उसका स्ट्रक्चर पूरा दिया होना चाहिए कि पहले तो भाई सर्टिफिकेशन एजेंसी होगी, उसके बाद इंस्पेक्शन टीम्स, उसके बाद स्टाफ, वो सारी चीज़ें दी होनी चाहिए। मैनेजमेंट पर्सनल जो है उसका डिस्क्रिप्शन देना होना चाहिए, जैसे कमेटी है कोई ग्रुप पर्सन, उनको हमने रिस्पॉन्सिबिलिटी सौंप दी, ठीक है, उनके बारे में।
और description of the certification bodies, legal status क्या है उसका, detail of the person in control, जिसके पर्सन में वो कंट्रोल, जिसके कंट्रोल में है वो चीज़ है, ठीक है, और उस बॉडी का लीगल स्टेटस, उसके बारे में डिस्क्रिप्शन होना चाहिए, उसके बारे में सारा लिखा होना चाहिए उस मैनुअल के अंदर। नेम्स लिखे होने चाहिए, क्वालिफिकेशन लिखी होनी चाहिए, एक्सपीरियंसेस लिखे होने चाहिए, ठीक है। And mandate of the supervising manager and other member of the certification staff both in house and external, तो उनके क्या क्या काम है, ठीक है, जो भी सुपरवाइजिंग मैनेजर्स हैं उसको क्या क्या करने हैं, उनके क्या क्या काम है, वो सारे लिखे होने चाहिए। And organisation chart indicating hierarchy responsibilities, ये मैंने आपको बता दिया क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। हायरार्की क्या होता है, जैसे हेड कौन होगा, हेड के नीचे जो है वो जैसे होता है ना हमारा सीएम होता है, सीएम के नीचे डिप्टी सीएम होता है, इन the similar way में भी हायरार्की होती है ना यहाँ पे भी एक, ठीक है। उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फंक्शन क्या क्या कार्य होंगे, ठीक है, अंडर the supervising manager उनका, उनके ऊपर, सबके ऊपर। डिस्क्रिप्शन होना चाहिए certification body setup including its formation कब हुई, मैंडेट क्या क्या है और मैनेजमेंट प्रोसीजर क्या क्या है उसके, कैसे वो मैनेज करता है, पॉलिसीज क्या है उसकी, प्रोसीजर, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसीजर क्या क्या है, जैसे डॉक्यूमेंटेशन कंट्रोल कैसे होता है, वो सारी चीज़ें भी उसके बाद उसके सॉरी मैनुअल में लिखी होनी चाहिए। रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या क्या है, ड्यूटीज़ फॉर सर्विस ऑपरेशंस, ठीक है, जैसे फंक्शंस रिलेटेड टू क्वालिटी के रिलेटेड फंक्शंस हो गए। और यहाँ पे हर एक बंदा जो है वो अवेयर होना चाहिए कि हर एक बंदे की क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज है। उसके बाद जो सर्टिफिकेशन बॉडी का स्टाफ है उसकी रिक्रूटमेंट कैसे करनी है, उसकी सिलेक्शन कैसे करनी है, उसकी ट्रेनिंग कैसे होगी, ये सारी चीज़ें इसके बारे में भी प्रोसीजर्स जो है वो उसमें लिखे होने चाहिए। फिर उसके बाद कैसे इवेल्युएट किया जाएगा, कैसे रजिस्टर कंट्रोल किए जाएंगे या फिर क्वालिफिकेशन क्या होगी, ये सारी चीज़ें, ठीक है। जैसे लिखा ना, list of sub contractor registers with the certification body and the procedure by which it evaluate करेगा, रजिस्टर करेगा और कंट्रोल करेगा उनकी क्वालिफिकेशन को। रजिस्टर कैसे करना है, यानी इवेल्युएट मीन्स उनका मूल्यांकन कैसे करना है, क्या क्या प्रिवेंटिव मेजर ले, क्या क्या लेने चाहिए, वो सारी चीज़ें कैसे करेक्ट कर सकते हैं हम। इफेक्टिवनेस जो है वो, इफेक्टिवनेस क्या होता है, प्रभावी तरीके से, यानी एकदम सही तरीके से, ठीक है। कंडीशन रिकॉर्डिंग इशूइंग कैसे, इशू कैसे कर सकते हैं हम, कीप कैसे कर सकते हैं, यानी मेंटेन कैसे रख सकते हैं, या विदड्रा कैसे कर सकते हैं सर्टिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स को, वो भी कंडीशन जो है वो लिखी होनी चाहिए। सर्टिफिकेशन ऑफ प्रोडक्ट के related controlling the use and application of document relative to the certification of product, कि जब किसी भी प्रोडक्ट को सर्टिफिकेशन दे रहे हैं तो उसका यूज़ कैसे करना है, ऐसे कंट्रोलिंग the use means आप ऐसा तो नहीं है कि जैसे मैंने मैंगो के लिए आपको प्रोडक्ट सर्टिफिकेट दिया, आप यूज़ कर रहे हो बनाना के लिए, तो ये ऐसा नहीं होना चाहिए, उसको भी कंट्रोल करना।
फिर policies and procedure for the processing of appeals, complaints and disputes, और उसमें यह भी लिखा होना चाहिए कि क्या क्या पॉलिसीज हैं, क्या क्या प्रोसीजर होगा अगर कोई अपील करता है या कोई कंप्लेन करता है या कोई डिस्प्यूट हो जाता है, ठीक है, उसको कैसे सुलझा सकते हैं, उसके साथ डील करने का कैसे प्रोसीजर होगा, वो भी सारा लिखा होगा कहाँ पे, मैनुअल में। तो that's all with the quality manual. Main features क्या होते हैं क्वालिटी मैनुअल के? पॉलिसी होती है, ठीक है, organisation, document record, management review and internet audit, sorry internal audit. Internal audit क्या होती है? ऑडिटर होता है एक उसी टीम के अंदर, वो देखता है रिकॉर्ड जो भी बनाए हैं क्या वो सही है कि गलत है, उसको बोलते हैं ऑडिटर, ठीक है। तो quality manual describe the quality management system being adopted by certification body. तो क्वालिटी मैनुअल में मैंने आपको बता दी कि उसमें सारी चीज़ें लिखी रहती हैं। जैसे हमें मैनुअल मिलता है ना कि प्रैक्टिकल बच्चे आपको ऐसे प्रैक्टिकल करना है इस चीज़ का, उसमें लिखा रहता है ना कि take a slide and put a drop of water, वो ऐसे करके उसमें पॉलिसीज लिखी रहती है, प्रोसीजर लिखा रहता है। इन द सेम वे में मैं क्वालिटी मैनुअल में क्वालिटी को कैसे मैनेज किया जा सकता है, है ना, क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम जो है इसको कैसे मैनेज करी जा सकता है हम क्वालिटी को, उसके रिलेटेड जो है वो चीज़ें लिखी रहती है, प्रोसीजर, पॉलिसीज, ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, ठीक है। तो policy guideline should be put in place for the certification body. तो ये पॉलिसी के बारे में आप थोड़ा सा लिख देना कि क्या क्या पॉलिसीज होंगी, जैसे सर्टिफाई करना organic farming, organic processing, organic input, product of the organic agriculture for national and international market के लिए, उनको सर्टिफाई करना, उसके रिलेटेड पॉलिसीज बनाना, ठीक है। To implement the national standard for organic product, NSOP की फुल फॉर्म होगी हमारी। कुछ नेशनल स्टैंडर्ड भी होते हैं ना कि ये अगर ये स्टैंडर्ड फॉलो करोगे तभी आपकी जो वो ऑर्गेनिक कह गई कही जाएगी, अदरवाइज नहीं कही जाएगी, ठीक है। पॉलिसीज में ये आ सकता है कि company service available to all applicants, ठीक है, और अबाइड बाई मतलब फॉलो करना है हमें जो भी गाइडलाइंस दी गई हैं, ठीक है, एनएसओपी के द्वारा। And other competent authorities in carrying out inspection, evaluation and certification, यानी जो भी गाइडलाइन दी गई है एनएसओपी के द्वारा उनको फॉलो करके हमें अथॉरिटी जो भी है कॉम्पिटेंट अथॉरिटी उसको फॉलो करनी है जब भी वो इंस्पेक्शन करेगा, इवेल्युएशन करेगा और सर्टिफिकेट करेगा, किसी भी कंपनी को सर्टिफिकेट देगा या किसी भी ऑपरेटर को सर्टिफिकेट देगा। तो जो भी, जो भी हमारी मेथोडोलॉजी होगी, इंश्योर करना है हमें कि जो भी मेथोडोलॉजी होगी और इफेक्टिव इंस्पेक्शन होगी किसी भी एरिया या एक्टिविटी की, वो सेटिस्फेक्शन होनी चाहिए जो भी प्लेयर्स हैं in the organic quality chain में। किसी के साथ चीटिंग नहीं करनी है, जैसे इस एक से पैसे ले लिए उसको सर्टिफिकेट दे दिया, दूसरे से पैसे नहीं मिले तो उसने उसको सर्टिफिकेट नहीं दिया, उसको गलत प्रूव कर दिया, तो वो ऐसा नहीं होना चाहिए। Inspect and evaluate in impartial and objective way, impartial वही आ गया, ठीक है। इम्पार्शियल क्या होता है कि न्यूट्रल होके हमें करना है इंस्पेक्शन, ठीक है। कैलकुलेट कर लेनी है fee cost based on the uniform scheme, ठीक है। तो दिस नॉट मच इंपॉर्टेंट। फिर ऑर्गेनाइजेशन मैंने आपको बता दिया था, पर इसमें याद करने की जरूरत नहीं है।
ठीक है, देखो कंपनी के अंदर जो है वो वेल ऑर्गेनाइज होनी चाहिए, जो भी उसको सर्विस, उसको टास्क मिलेंगे, ठीक है, जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होंगी, ठीक है, जैसे जब भी वो इंस्पेक्शन करेगा, इवेल्युएट करेगा, सर्टिफिकेट करेगा। Inspecting personnel, decision making personnel, company से शेयर होल्डर के, सॉरी शेयर होल्डर्स हो गए, इम्पार्शियल होके करना है हमें, इंडिपेंडेंट होनी चाहिए of the interest of the applicant, ठीक है। उसके बाद कहता है company is responsible for its decisions pertaining to granting, maintaining, extending, suspending and withdrawing. देखो कंपनी जो है वो रिस्पॉन्सिबल है, वो कुछ भी कर सकती है, वो डिसीजन ले सकती है, चाहे तुझे आपको देना है सर्टिफिकेट कि नहीं देना है, ठीक है, ठीक है, आपका सर्टिफिकेट मेंटेन रखना है कि नहीं रखना है, आपका सर्टिफिकेट एक्सटेंड करना है कि नहीं करना है, सस्पेंड करना है कि नहीं करना है, विदड्रा करना है कि नहीं करना है, ठीक है। मैनेजिंग डायरेक्टर जो, अ, डायरेक्टर होगा वो जनरली रिस्पॉन्सिबल होगा फॉर द कंपनी को, ठीक है, यानी मैनेजिंग डायरेक्टर जो हेड होगा, और यही मैनेजिंग डायरेक्टर जो है वो स्टिपुलेट करेगा और प्लान करेगा the field of work and the responsibilities involve in it, carrying out the verification, on site inspection, evaluation are conducted by qualified and authorised auditors. तो ये सारे डिसाइड कौन करेगा, मैनेजिंग डायरेक्टर करेगा कि कौन सी साइट पे आपको जाना है इंस्पेक्शन करने के लिए, ठीक है, आपका वहाँ पे क्या काम होगा, ठीक है, और कैसे आपको इवैल्यूएशन करनी है, ठीक है, और जो इवैल्यूएशन ये सारी चीज़ें करेगा किसको, एक बंदे को चूज करेगा और वो वेल क्वालिफाइड होगा और वो अथॉराइज्ड होगा। मैनेजमेंट जो है वो डिसीजन लेगी, ठीक है, सर्टिफिकेशन पे, ये मैंने आपको बता दिया था। Managing director and the quality manager जो होगा, देखो quality manager is the head, managing director जो पूरे इसके नीचे आ जाएगा ये, और ये रिस्पॉन्सिबल होंगे supervision of the implementation of policy. The implementation of all policies is verified at least once in year, ठीक है। तो यहाँ तक रखना कि जो भी हम पॉलिसी को इंप्लीमेंट करेंगे उनके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होगा, managing director and quality manager. यानी यही सोच समझ के ये आपस में डिसाइड करके फिर पॉलिसी को इंप्लीमेंट करेंगे। Accountant clerk carry out the supervision of the company's finance, तो जो कंपनी का फाइनेंस है उसकी देख रेख अकाउंटेंट या क्लर्क करेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखो ये दे रखा है this is known as company organisation, ठीक है। जैसे कंपनी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हो गया, उसके नीचे, अ, डायरेक्टर हो गया, एडवाइजरी बोर्ड हो गया, ग्रुप काउंसिल हो गया। डायरेक्टर के नीचे हमारा क्वालिटी वाला आ जाएगा, सर्टिफिकेशन, इवैल्यूएशन, इंस्पेक्शन, ये सारे इसके नीचे आ जाएँगे, ठीक है। ये किसी एक एक बंदे को काम सौंपे होंगे कि तुम इंस्पेक्टर हो, इंस्पेक्शन करोगे, इवैल्यूएशन, इवैल्यूएटर, सर्टिफिकेशन दे देंगे हम, क्वालिटी इंश्योरेंस करेंगे, check administration, system and service, acquisition, ठीक है। फिर डॉक्यूमेंट एंड रिकॉर्ड मैंने आपको बताया था, जो भी रिकॉर्ड है, प्रोसीजर्स, पॉलिसीज, वो सारे के सारे यहीं पे लिखे रहेंगे, ठीक है।
देखो quality manual including procedural manual, फिर रिकॉर्ड, फिर वर्किंग वर्क इंस्ट्रक्शन, तो ये आप इसको लिख के भी आ सकते हो। और जो भी फाइल्स हैं कैबिनेट में वो ए टू जेड रखी जाएँगी, जैसे ए वाली यहाँ पे, बी वाली यहाँ पे, सी वाली यहाँ पे, डी वाली यहाँ पे, ऐसे करके, ठीक है। कैसे लिखा हुआ है ना, from the rear and the top to bottom each file is labelled with the name of the project and the project number and the contract number. Properly जो फाइल्स रखी जाएँगी वो एकदम से सिस्टमेटिक तरीके से रखी जाएँगी, उसके बाहर प्रॉपरली लेबल हुआ होना चाहिए, प्रॉपरली नाम लिखा होना चाहिए, ठीक है, प्रोजेक्ट का और प्रोजेक्ट नंबर कौन सा है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स मेंटेन रखने चाहिए, क्वालिटी मैनुअल, क्वालिटी प्रोसीजर क्या क्या फॉलो करने हैं, ठीक है, फॉर्मेट्स क्या क्या फॉलो करने हैं, स्टैंडर्ड्स क्या क्या होंगे, ठीक है, जब भी इंटरनेशनल नेशनल की बात होगी। ये देखो आपने देखा होगा I S O nine thousand ये लिखा रहता है, क्लास नंबर डॉक्यूमेंट ऐसे करके लिखा रहता है ना, ठीक है। तो फिर डॉक्यूमेंट कोड जो होते हैं वो ऐसे करके होते हैं, जैसे Q M quality manual, Q P का मतलब क्वालिटी प्रोसीजर, एफ का मतलब फॉर्मेट और एस का मतलब स्पेसिफिकेशन, ठीक है। स्पेसिफिकेशन मतलब किसके बारे में। अदर स्टैंडर्ड डॉक्यूमेंट जो है वो of external origin are identified by their title and stamped controlled on first stage only, ठीक है। तो ये ये वाले डॉक्यूमेंट जो है इनके कोड लिखे होते हैं बाहर, लेकिन कुछ डॉक्यूमेंट ऐसे होते हैं जिनके ऊपर जो है वो बाहर लिखा होता है, ठीक है, टाइटल लिखा होता है, स्टैम्प लगी होती है। उसके बाद जो मैनेजिंग डायरेक्टर होगा ना, वो सारे की सारे डॉक्यूमेंट्स की जो मास्टर कॉपी है उसको प्रिजर्व करके रखेगा, वो एक सेपरेट फाइल में सारी चीज़ें रखेगा, ठीक है। जो भी मास्टर कॉपी होगी, मतलब जिसके अंदर सारी, कल को अगर ये वाले गायब हो जाते हैं तो उसके पास कोई ना कोई डॉक्यूमेंट्स बचा रहेगा, ठीक है। Quality management and internal review, ठीक है। देखो क्वालिटी मैनेजमेंट तो सारे कर रहे हैं मिलके, मैंने आपको कब से बता रहा हूँ कि इसमें हमारी ऑर्गेनाइजेशन आती है, हमारी पॉलिसीज आती हैं, ठीक है, प्रोसीजर्स आते हैं, क्वालिटी मैनुअल आता है। अब इंटरनल रिव्यू करना, ठीक है, एक टाइप का इंटरनल ऑडिट करना, तो कहता है inspection and certification agency should conduct periodic internal inspection होनी चाहिए, जिसमें covering all procedure in a planned and systematic manner to verify that the certification system is implemented and is effective. मतलब अपना जो सिस्टम है, जैसे मैं ऑर्गेनाइजेशन चला रहा हूँ तो मेरी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो सही से काम कर रही है कि नहीं कर रही है, इफेक्टिव है कि नहीं है, जो मैंने इंप्लीमेंट करा वो सही से इंप्लीमेंट हुआ है कि नहीं हुआ है, उसको इंस्पेक्ट करना, उसको चेक करने के लिए हम जो है वो इंटरनल इंस्पेक्शन भी करते हैं, अपनी कंपनी के अंदर ही चेक करना कि क्या मेरे डिपार्टमेंट सही से काम कर रहे हैं, क्या उन्होंने प्रॉपरली रिकॉर्ड मेंटेन रखे हैं, ठीक है। तो inspection and certification agency should ensure that कि personal responsibility for the area inspected are informed about the outcome of the inspection, corrective action लिया जा रहा है कि नहीं लिया जा रहा है, टाइमली लिया जा रहा है कि नहीं लिया जा रहा है, अप्रोप्रिएट लिया जा रहा है कि नहीं लिया जा रहा है, सही तरीके से लिया जा रहा है कि नहीं लिया जा रहा है, ठीक है। रिजल्ट जो है वो इंस्पेक्शन का वो डॉक्यूमेंटेड हो रहा है कि नहीं हो रहा है, यानी उसको हम डॉक्यूमेंट में यानी फाइल बना के रख रहे हैं कि नहीं रख रहे हैं, ठीक है।
और वो जो भी सर्टिफिकेशन एजेंसी है और इंस्पेक्शन है, ये मैनेज करती है और रिव्यू करती है अपने सिस्टम को एक पर्टिकुलर टाइम के बाद, जैसे एक साल के बाद, दो साल के बाद, ऐसे करके। और रिकॉर्ड जो है वो ऐसे रिव्यू का वो भी मेंटेन करके रखना है कि हाँ हमने अपनी कंपनी जो है उसको रिव्यू करा था और ये सही से काम कर रही है। फिर उसके बाद ये मैनेजिंग डायरेक्टर हो गए या executive director will conduct management review और it's not, बाकी मैंने आपको बता दिया। इंटरनल ऑडिट क्या होता है, ये भी सेम ही होता है हमारा, एक टाइप का इंटरनल इंस्पेक्शन होती है, लेकिन इसमें क्या देखा जाता है कि जो भी हमारे क्वालिटी जो मैनुअल है उसकी एश्योरेंस जो है वो चेक की जाती है। The company check the quality assurance system fixed in the quality manual. जो जो क्वालिटी मैनुअल में चीज़ें लिखी गई हैं क्या वो सही है कि नहीं है, उनके अंदर कितनी क्वालिटी है, उसको चेक किया जाने के लिए हम इंटरनल ऑडिट करते हैं। ऑडिटिंग में जांच पड़ताल करना, ऑडिटर आता है ना, एक एक्सटर्नल ऑडिटर, ऑडिटर होता है, एक इंटरनल ऑडिटर होता है। इंटरनल ऑडिटर जो होता है वो कंपनी में से ही कोई बंदा होता है, वो चेक करता है कि जो भी मेरे रिकॉर्ड्स हैं वो सही हैं कि नहीं है। और एक्सटर्नल ऑडिटर देखा होगा आपने, जैसे बहुत सारी कंपनीज के ऊपर रेड पड़ती है, फिर ईडी की रेड पड़ती है, तो वो उनके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं होते, जिसकी वजह से उनका सोना जब्त हो जाता है, पैसे जब्त हो जाते हैं। इन द सिमिलर वे में कि हमारे जो भी डॉक्यूमेंट्स रिकॉर्ड हैं वो सही से मेंटेन्ड हैं कि नहीं है, that is internal audit. The effectiveness of the actual execution of the corrective measure should be recorded, ठीक है, कि जो भी हमने एक्चुअल एग्जीक्यूशन हुई करेक्टिव मेजर की उसको रिकॉर्ड करना है कि कितने सही तरीके से हम जो है वो किसी भी प्लान को एग्जीक्यूट कर पाए, ठीक है। The execution of the monitoring activity follow the stand specification in the audit program. The following basic question should be kept as checklist. जैसे चेकलिस्ट में क्या-क्या क्वेश्चन हो सकते हैं कि how the activity of the company pair, कैसी है एक्टिविटी है कंपनी की, सही है गलत है, एकदम प्रॉपर चल रही है, इफेक्टिव चल रही है कि नहीं चल रही है। Does the field adhere to the norms of the quality manual, कि जो फील्ड है यानी जो हमारा काम करने का तरीका है, क्या हम फॉलो कर रहे हैं जो भी नॉर्म्स दिए हुए हैं क्वालिटी मैनुअल में। Does the practical implementation correspond with the specification of the quality manual, कि जो भी हम प्रैक्टिकल चीज़ें कर रहे हैं या जो भी प्रैक्टिकल इंप्लीमेंट हो रहा है, ठीक है, क्वालिटी इंश्योरेंस के लिए जो चीज़ें दी गई हैं क्वालिटी मैनुअल में, क्या उसके हिसाब से चल रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं। Is the quality of the implementation up to set standards, कि जो क्वालिटी है इंप्लीमेंटेशन की, क्या जो स्टैंडर्ड रखे गए हैं उसके हिसाब से है कि नहीं है। What correction and improvement measures are suggested, कि क्या क्या करेक्शन या इंप्रूवमेंट जो है वो मेजर जो है वो आप सुजेस्ट करते हो, सुझाव देते हो कि ये होनी चाहिए थी क्वालिटी मैनुअल में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो all recording and document created by the internal audit should be completely reliable होने चाहिए, कंटिन्यूसली अचीव्ड, अचीव्ड होने चाहिए by the certification body, and these record should be readily available for at least five years from the auditing.
तो ये था कंप्लीट हमारा, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे लेट्स सम अप मैंने आपको बता दिया कि क्वालिटी सिस्टम एक ऐसा सिस्टम होता है जिसमें एक डॉक्यूमेंट प्रोसीजर्स क्या क्या हमें फॉलो करने हैं, ठीक है, क्या क्या इंप्लीमेंट करना है, ठीक है, ताकि जो हमारी क्वालिटी है वो बनी रहे। To audit assure that production handling management certification and other system जो है वो जो भी स्पेसिफाइड रिक्वायरमेंट्स मीट कर रहा है, यानी फुलफिल कर रहा है, एंड आउटकम्स जो है वो फॉलोड बाय स्टैंडर्डाइज्ड प्रोटोकॉल्स, कि जो भी सिंपली अगर भाषा में बात करें एक साधारण भाषा में, तो क्वालिटी सिस्टम एक ऐसा सिस्टम होता है जिसमें कुछ डॉक्यूमेंट्स होते हैं जिनमें कुछ प्रोसीजर्स लिखे होते हैं, फिर इम्प्लीमेंटेशन लिखी होती है कि कैसे इम्प्लीमेंट करना है हमें चीज़ों को, और ये सारी कैसी हमारी कंपनी जो है वो काम करेगी, कितने रिसोर्सेस होंगे, ऑर्गेनाइजेशन कैसी होगी, कैसी पॉलिसीज बनानी है, ठीक है। तो उन सभी के बारे में जो है वो this is known as quality system. इसका मेन मोटिव क्या होता है कि जो भी हमें है वो क्वालिटी को मेंटेन रखना, उसको डेवलप करना, उसको इम्प्रूव करना, ठीक है। उसको क्वालिटी मैनुअल बोलते हैं, जिसमें ये सारे प्रोसीजर लिखे रहते हैं। Structure of the quality manual की बात करें तो उसमें इंट्रोडक्शन होती है, क्वालिटी सिस्टम पॉलिसी आती है, लीगल स्टेटस क्या है हमारे ऑर्गेनाइजेशन का, ऑर्गेनाइजेशन चार्ट कैसे है, ठीक है, हेड कौन है, फिर उसके नीचे कौन है, ये सारी चीज़ें आप लिख दोगे एग्जाम के अंदर भी। ऑर्गेनाइजेशन कैसी है, क्या क्या उनके काम है, क्या क्या उनकी क्वालिफिकेशन है, वो सारा लिखा रहता है। मैनेजमेंट रिव्यू, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम कैसा चल रहा है, हर एक पर्सनल की फंक्शनल और ऑपरेशनल ड्यूटीज़ क्या हैं, रिक्रूटमेंट कैसे करनी है, ट्रेनिंग कैसे करनी है, मॉनिटर कैसे करना है, ये भी। Sale contracting system it's not much important, रहने देना। हैंडलिंग ऑफ नॉन कन्फर्मिटीज, कैसे अगर कोई दिक्कत आ जाती है, ठीक है, उसको कैसे हैंडल करना, अपील आ जाती है, कोई कंप्लेन आ जाती है। Internal review and audit is very important, ठीक है। जो मैं चीज़ें बोली हूँ ना, सॉरी बोल बोली है ना आपसे, तो वो आपको अच्छे से कर लेना, ठीक है। कॉन्फिडेंशियलिटी प्रोविजन भी होती है, ठीक है। जो भी ऑडिट का रिकॉर्ड आ गया ना, उसको फिर पाँच साल के लिए जो है वो हमें प्रॉपरली क्या करके रखना है, हाइड करके रखना है। Hide means in the sense कि आप बोल सकते हो कि उसको प्रॉपरली मेंटेन करके रखना है, आप उसको अचीव कर देना है, ठीक है। डॉक्यूमेंटेशन एंड डॉक्यूमेंट कंट्रोल और record, that's all about with the. और ये सारी चीज़ें जो है वो किसके एनएसओपी गाइडलाइंस के हिसाब से चलेंगी, ठीक है। On quality manual for certification body. बाकी इसमें से आपको कुछ नहीं करना और कीवर्ड्स दे रखे हैं आपको। क्वालिटी सिस्टम देखो, एक डॉक्यूमेंटेड प्रोसीजर होता है which are established, implement and periodically audited किया जाता है, इसलिए कि that production, processing, handling, management, certification, accreditation and other system meet the specified requirement, कि जो भी रिक्वायरमेंट चाहिए यानी रिक्वायरमेंट चाहिए, ज़रूरतें पूरी हो रही हैं कि नहीं हो रही हैं, जब भी प्रोडक्शन हो रही है, प्रोसेसिंग हो रही है, हैंडलिंग हो रही है, ठीक है। इंटरनल ऑडिट मतलब सिस्टमेटिक पीरियोडिक रिव्यू करना, असेसमेंट करना, objective and performance of a program that is undertaken by certification body itself. ये मैंने आपको बता दिया। इंटरनल ऑडिट मतलब अपना ही बंदा जो है वो कंपनी का होगा, ठीक है, जो भी सर्टिफिकेशन कंपनी है उसका अपना बंदा होगा, वो चेक करेगा रिकॉर्ड ठीक है, रिव्यू करेगा यानी एक टाइप का कि वो देखेगा कि जो भी हमने चीज़ें, जो पॉलिसीज़ बनाई, इंप्लीमेंट करी, वो सही से हुई या नहीं, जो भी हमारा उद्देश्य था, ऑब्जेक्टिव था, वो अचीव हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है, जो भी मेरे डॉक्यूमेंट्स हैं क्या वो प्रॉपरली सिस्टमेटिक तरीके से बनाए गए हैं कि नहीं, जो भी रिकॉर्ड है मेरे, ठीक है। तो that's all with today and आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपके बहुत काम आने वाली बेटी, ध्यानपूर्वक सुन लो, ठीक है। तो ये भी हमारा किसका है, BAPI-002 and quality management of certification body, ठीक है, कैसे क्वालिटी मैनेजमेंट होती है सर्टिफिकेशन बॉडी की। तो क्वालिटी सिस्टम क्या होता है ये आपको मैंने बता दिया, ठीक है। आशा करता हूँ कि कहीं ना कहीं आपके ये बहुत काम आने वाली है, बस ध्यान से सुन लो। अट्ठाईस मिनट का है, तीन घंटे में, तीन घंटे में पूरा बुक खत्म हो जाएगा आपका। बस आपको एक ही काम करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना, ठीक है, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a good day.